नमस्कार, मैं डीजी और आपका स्वाकत है गपशप निउस में आने मरे दिनों में अभारत में भी अंतरिक्ष के शेत्र में बड़ा बदलाव दिख सकता है इसरों ने अलान किया कि अब प्राइवेट कमपनिया भी रॉकेट और सैटलाइट बना सकती है इसरों के चेर्मेन के सिवन ने कहा कि अब स्पेस सेक्टर को प्राइवेट कमपनियों के लिए खोल दिया जाएगा बता दे कि इस साल नासा ने पहली बार प्राइवेट कमपनी स्पेस एक्स के अंतरिक्ष यान से दोर लोगों को इंटरन स्पेस स्टेशन भेजा है के सिवन ने आज कहा कि निजी शेत्र को अब रॉकेट और सैटलाइट बनाने जैसी अंतरिक्ष गतिविद्यों की अनुमती दी जाएगी उन्हों ने कहा कि इसरो के अंतरग्रेय मिशन का भी हिस्सा बन सकता है हलाकि सिवन ने कहा कि इसरो की गतिविद्या कम नहीं होंगी इसरो की तरफ से शोध और विकास के काम लगातार होते रहेंगे बतादे कि पिछले कई सालों से प्राइवेट कमपनिया इसरो को कॉंपोनेंट्स और दूसरे समानमोया कराती रही है सिवन ने कहा अंतरिक्ष अनुसंथान के शेत्र में अब रोजगार की संभावना बढ़ेगी इसके लावा इस सेक्टर में ग्रोथ की भी अच्छी संभावना है बता दे कि अमेरिका चीन और यूरोप के कई देशों में अंतरिक्ष को लेकर हो रहे अनुसंथान में पहले से ही प्राइविट सेक्टर की भागेदारी रही है केंद्रमंती जितेंद्र सिंग ने ये जानकारी देते विका था इससे ना केवले शेत्र में तेजी आईगी वलकि भारतिय उद्योग विश्व की अंतरिक्ष अर्थविवस्ता में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकेगा वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए धन्यवाद